आज के वीडियो में हम G Carescape R eight sixty ventilator के मोड्स और सेटिंग्स के बारे में जानेंगे कि इसमें क्या क्या फीचर्स है और क्या क्या ऑप्शंस है। इस Ventilator को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ऑक्सीजन और एयर का जो है कनेक्शन लगा देंगे। ऑक्सीजन का नॉच मैच करके इसको पुश करना है। सिमिलरली इसी प्रकार से हमको एयर का नॉच मैच करना है। ये ऊपर वाला नॉच ऊपर जाएगा और फिर एयर इनलेट में आपको पुश कर देना है बेडेड पैनल्स में ऐसा। तो आपको देख लेना है कि ये अच्छे से फिट हो गया है। Ventilator के इनपुट के लिए हमको ऑक्सीजन और एयर दोनों ही सामान्य प्रेशर 4.7 बार्स में लगता है। अब जो एयर और ऑक्सीजन का दोनों पोर्ट है, एयर ऑक्सीजन दोनों जो कनेक्ट होता है Ventilator में, तो उसके सामने वाटर ट्रैप रहता है ताकि कोई भी ह्यूमिडिटी मॉइस्चर वेंटी के अंदर ना जाए, Ventilator के अंदर ना जाए। ये रहा पावर सॉकेट, उसके ऊपर फ्यूज़ और ये रहा ऑन ऑफ का बटन। इसको जैसे आप पुश करेंगे तो Ventilator जो है बूट करना स्टार्ट कर देगा। तो अब Ventilator बूट अप होना स्टार्ट हो गया है। अब धीरे धीरे ये स्टार्ट होगा। ये पूरे एनिमेशंस आ गए। अब ये Ventilator स्टैंड बाय मोड पे आ चुका है। अब सेटिंग्स के लिए हम देखेंगे करंट मोड। यहाँ से आप जाएंगे तो आप देखते हैं असिस्ट कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल, ये वाला ऑप्शन मिल रहा है आपको। तो यहाँ पर F I O two, volume, tidal volume, PEEP, rate, I to E ratio, ये सारी सेटिंग्स जो है आपको मिल जाती हैं। F I O two, tidal volume, PEEP, rate, I to E ratio, फिर पेशेंट सिंक्रोनाइज, फिर यहाँ पर assist control, leak compensation and trigger compensation भी आपको मिल जाता है। यहाँ सेफ्टी नेट के लिए कुछ पीक लिमिट्स का ऑप्शन भी है। अब हम दूसरे मोड पर जाएंगे, असिस्ट कंट्रोल, प्रेशर कंट्रोल। अब इसमें आप देख सकते हैं F I O two, pre inspiratory, PEEP, rate, I to E ratio, ये बाकी चीज़ें आ जाएंगी। तो यहाँ पर जैसे हमने प्रेशर कंट्रोल का मोड सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर वॉल्यूम का पैरामीटर नहीं रहेगा। अब आते हैं हम लोग assist control P R V C. इसका मतलब होता है असिस्ट कंट्रोल में प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल, मतलब एक प्रेशर भी का भी सेटिंग रहेगा और टाइडल वॉल्यूम भी आप सेट कर सकते हैं। सेटिंग चेंज करने के लिए आपको जब टच करना है और रोटेटरी नॉब को मूव करके जो है वैल्यूज़ आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए देख सकते हैं rate timing, rate I to E, pressure synchronize, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। S I M V volume control, यहाँ पर F I O two, tidal volume, PEEP, pressure support का ऑप्शन आता है, फिर ब्रीदिंग टाइम, टी इंस्पिरेटरी, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। इसके बाद हम जाते हैं S I M V pressure control, ये यहाँ पर एफ आई ओ टू, यहाँ पे जितने भी प्रेशर के सेटिंग्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एस I am we में प्रेशर कंट्रोल का ऑप्शन।
अब हम लोग बाय लेवल पे जाएंगे। बाय लेवल पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं अलग अलग जो सेट करने के ऑप्शंस आ जाते हैं कि कौन कौन सी वैल्यूज़ आप इसमें सेट कर सकते हैं। वो सारे डिस्प्लेड है। लीक कंपोजिशन, फिर आप ऑन रखना है, ऑफ रखना है, पीप ऑन रखना है, कोई भी मेनू को जो आप चाहिए आप उसको टच कीजिए और रोटेटरी नॉब से उसका वैल्यू चेंज कीजिए तो वो सेट हो जाता है। तो ये सारी चीज़ वैल्यूज़ जो है आप सेट कर सकते हैं। क्योंकि ये रेजिस्टिव टच स्क्रीन है, इसका आपको फील कैपेसिटिव डिस्प्ले जैसा नहीं मिलेगा, तो थोड़ा सा आपको स्क्रीन जो है हल्का प्रेस करने वाला जैसे मिलेगा। अब आते हैं A P R V airway pressure release ventilation में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या क्या सेटिंग्स अवेलेबल है। उसके बाद आ सकते हैं सी पैप, सी पैप में F I two PEEP pressure support, तो ये सारी चीज़ें हमको मिल जाती हैं। फिर ये है S B T spontaneous breath trial, आपको ट्रायल देना है ब्रीदिंग के लिए तो ये यूज़ कर सकते हैं। ये है वॉल्यूम सपोर्ट, वॉल्यूम सपोर्ट अगर आपको देना है तो ये कुछ सेटिंग्स हैं जो आप ले सकते हैं। फिर है N I V non invasive ventilation, तो उसके कुछ ये सब पैरामीटर जो है आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद लीक कॉम्पोजिशन ट्रिगर और ये नीचे का। अब एक बार हम लोग इसको टेस्ट लंग पे चला के देखेंगे। तो अब हम टेस्ट लंग पे देखेंगे कैसा वेव्स आ रहे हैं इसका। तो अभी हम लोग ने टेस्ट लंग को कनेक्ट किया है असिस्ट कंट्रोल वॉल्यूम कंट्रोल में। ये देख सकते हैं टेस्ट लंग कैसे इन्फ्लेट डिफ्लेट हो रहा है। तो ये हम लोग Ventilator को चेक करने के लिए रखे हैं कि प्रॉपर वेंटिलेशन हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे आप स्क्रीन में प्रेस करेंगे तो आप लोग को जैसे अलग अलग वेव फॉर्म्स और अलग अलग वैल्यूज़ जो है डिस्प्ले में मिल जाएंगी। जैसे आप चेंज करेंगे तो इसमें ग्राफ्स, प्रेशर, वॉल्यूम, फ्लो, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, प्रेशर, फ्लो और वॉल्यूम। फिर चेंज करेंगे तो आपको स्पायरोमेट्री वैल्यू भी मिल जाएंगी, कैसे इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन में जो स्पायरोमेट्री वैल्यूज़ है वो भी आपको इसमें मिल जाएगा। और इसमें पूरा आपको जितना भी डेटा है वो पूरा मिल जाएगा। तो ऐसे ऐसे अलग अलग स्क्रीन के डिस्प्लेज हैं जिसमें आपको अलग अलग जो जानकारियाँ हैं वो मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं प्रेशर का फ्लो कैसा हो रहा है। ये प्रेशर वर्सेस टाइम ग्राफ है, ये flow versus time and volume versus time. तो जिस प्रकार से ये ग्राफ में जो है, जो न्यूमेटिक्स में चेंजेस हो रहे हैं उसके हिसाब से वे डिस्प्ले कर रहा है। Ventilator के सेंसर्स बहुत ही सेंसिटिव रहते हैं, इसलिए माइन्यूट से माइन्यूट जो है एयर चेंजेस को भी वो पकड़ लेता है। नीचे में इंस्पिरेटरी पोर्ट में एक फ़िल्टर लगता है, वहाँ से जो है गैस अंदर जाता है और एक्सपिरेटरी में एक्सपिरेटरी एक्सलेशन वॉल्व और फ्लो सेंसर रहता है। इसको देखो पास से आप दिखाएंगे, देखिए उसका मूवमेंट देखिए कैसा हो रहा है एक्सलेशन वॉल्व का। ये कुछ इस प्रकार से इसका मूवमेंट हो रहा है और यहाँ से जो गैस रिलीज़ हो रही है ये उसका मूवमेंट है। ये फ्लो सेंसर है हमारा, ये सेंस करता है कि कितना टाइडल वॉल्यूम एक्सपिरेशन के वक्त निकल रहा है बॉडी से, कोई एक पेशेंट के बॉडी से या टेस्ट लंग से। तो ये रहा ओवरव्यू Ventilator का। वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।